Hello friends, welcome to VUSport match review. और इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Premier League का मैच जो कि खेला जाएगा बिटवीन वेस्ट हैम यूनाइटेड और Bournemouth के बीच में। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन के बारे में और आपको देंगे कुछ important tips, picks small league के और ग्रैंड लीग के जो आपके आपको टीम बनाने में हेल्प कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको ये कॉन्टेस्ट खेलना है तो ये कॉन्टेस्ट आप Fantasy Akhada पर खेल सकते हैं, जो कि इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर भी है। तो इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि Fantasy Akhada पे लगता है सबसे लोएस्ट कमीशन सभी प्रकार के नॉन मेगा कॉन्टेस्ट के लिए। इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि आप कोई भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे तो उसमें Fantasy Akhada अपने पास सबसे कम कमीशन रखता है। एंट्री फीस जो होती है यहाँ पे सबसे कम होती है, जिससे आपके विनिंग के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हैं, प्रॉफिट्स आपके बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होते हैं। So go and check out the Fantasy Akhada app now, link हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada ऐप डाउनलोड करो और जीतो।
आइए फ्रेंड्स हम लोग चलते हैं देखने अपना फैंटेसी प्रीव्यू। सबसे पहले हम लोग देखते हैं लीग टेबल जो कि है Premier League की, एंड आप देख सकते हैं कि West Ham are on six position, तो वहीं Bournemouth काफ़ी नीचे है। असल में फ्रेंड्स दोनों ही टीम का सीजन काफ़ी कॉन्ट्रास्टिंग जा रहा है। Bournemouth फ्रेंड्स जहां सब लोग को लग रहा था सीजन के स्टार्टिंग में कि दे माइट गेट रेलीगेटेड इस सीजन, बट एंडोनी इराओला ने बहुत ही अच्छा काम किया है एंड अब वो लोग प्रॉपरली मिड टेबल पे अगर ये मैच जीत जाएंगे तो वो अपनी पोजीशन और सॉलिडिफाई कर पाएंगे। एंड डेफिनेटली फ्रेंड्स Bournemouth का ये चांस होगा, ये एम होगा कि वो टॉप टेन में किसी तरह फिनिश करें इस सीज़न। रेलीगेशन से वैसे तो उनको इस सीज़न अभी तक कोई ख़तरा नहीं है और शायद आगे भी नहीं होगा, बट डेफिनेटली एक लेट पुश ऑफ रन अगर उन्हें चाहिए for a Europa Conference League spot तो ये सब टाइप ऑफ मैचेस उन्हें जीतने पड़ेंगे। West Ham on the other hand friends उन्होंने एक अच्छी परफॉर्मेंसेस दी है, बहुत अच्छा फुटबॉल तो नहीं खेला लेकिन performances have been good. David Moyes की टीम के सिक्स पोजीशन पे है, twenty one matches played, thirty five points में। बट असल में फ्रेंड्स इनका प्रॉब्लम डिफेंस है, ये डिफेंसिवली बहुत अपनी टीम को सेटअप करते हैं बट उसके बाद भी इनकी टीम काफ़ी गोल्स कंसीड करती है। एंड जब से लूकस पाकेटा की इंजरी हुई है तब से फ्रेंड्स उनका जो क्रिएटिविटी है वो भी नहीं दिख रही है। एक बूस्ट थोड़ा सा ज़रूर मिला होगा वेस्ट हैम को मोहम्मद कुडूस के वापस आने से, एफकॉन से वो जल्दी वापस आ गए, उनकी कंट्री बाहर हो गई थी। सो ये एक डेफिनेटली उनके लिए बूस्टर का काम करेगा, but still there is lot of work to be done. And still we feel कि in the absence of Lucas Paqueta जो मेन क्रिएटिव फलक्रम है वेस्ट हैम को कौन संभालेगा, ये देखने वाले बात दिलचस्प होगी। इसलिए we are not completely backing West Ham United in this match and हम लोग प्रॉपरली Bournemouth को आउट ऑफ कंटेक्स्ट नहीं रख रहे हैं क्योंकि आराम से इस मैच में Bournemouth अपसेट भी कॉज कर सकती है, फिर चाहे वो वेस्ट हैम के होम पर ही मैच क्यों ना हो। आइए फ्रेंड्स हम लोग चलते हैं देखने सीधे अपना बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन इस मैच के लिए।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं गोलकीपर फ्रेंड्स हमने लिया अल्फोंस अरियोला को। नाउ ये आपके लिए एक सरप्राइज हो सकता है कि हमने होम टीम के कीपर क्यों लिया है, बट फ्रेंड्स जैसा कि हमने बताया कि वेस्ट हैम यूनाइटेड एक टीम है जो बहुत ही डीप डिफेंड करती है, बहुत ही सिट बैक करती है, पोजीशन अपने पास रखना नहीं पसंद करती। तो इराओला को फ्रेंड्स केओस पसंद है पिच पर, उन्हें पोजीशन रखना बहुत ज़्यादा पसंद है। सो इस मैच में भी we feel की पोजीशन ज़्यादा Bournemouth की टीम रखेगी। सो एरियोला को आज ज़्यादा सेव्स करने पड़ सकते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा शॉट्स फेस करने पड़ सकते हैं। वैसे भी हर गेम में हमने देखा है कि एरियोला को आराम से दो तीन सेव्स करने पड़ सकते हैं because West Ham काफ़ी ज़्यादा शॉट्स फेस करती है। एक्सजीसी के मामले में वो लोग बहुत ही नीचे हैं एंड Bournemouth भी आज इन्हें प्रॉपरली टेस्ट कर सकती है, इसलिए हमने नेटो के ऊपर इनको कंसिडर किया अपनी टीम में। आइए फ्रेंड्स अब हम लोग अपनी डिफेंस सेक्शन की तरफ चलते हैं। डिफेंस सेक्शन की बात करें तो हमने एक ही डिफेंडर को लिया है, वो है Emerson Palmieri West Ham United से। कोई भी इनका डिफेंडर बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं है because मावरोपानोस जब से आए हैं बहुत अच्छे नहीं दिखे हैं। Aguerd has been abysmal in the form. Aguerd का फ्रेंड्स लेकिन एरियल थ्रेट बहुत अच्छा है तो आप उन्हें कंसिडर कर सकते हैं। सूफाल एक डिफेंडर थे which was doing good, but इस मैच के लिए वो बैंड है, उनकी जगह बेन जॉनसन या ओकबोना ये मैच स्टार्ट करेंगे और उन पर कितना हम रिलाई करते हैं, कितना ट्रस्ट करते हैं, ये बता पाना बहुत मुश्किल है। दैट्स हमने एक सेफ, रिलायबल, अटैकिंग और डिफेंसिव माइंडेड ऑप्शन को लिया है एमरसन पालमेरी। और हमने दो डिफेंडर फ्रेंड्स लिए Bournemouth से, मार्कोस सेनेसी और इलिया जबारनी। Now friends ये दोनों इंपॉर्टेंट डिफेंडर है। सेनेसी जहां आपको एरियल थ्रेट बहुत अच्छा देते हैं, लास्ट के कुछ मैचेस में इन्होंने गोल भी स्कोर किया है हेडर से, पासिंग से आपको अच्छे पॉइंट देते हैं। तो जबारनी फ्रेंड्स आपको मोर डिफेंसिव वो पॉइंट्स देते हैं, जैसे कि टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स काफ़ी अच्छे देते हैं। जबारनी फ्रेंड्स एक ऑक्सिलरी लेफ्ट बैक या लेफ्ट सेंटर बैक रोल दोनों की तरह ऑपरेट कर सकते हैं इस मैच में। मिडफील्ड सेक्शन पर चलते हैं फ्रेंड्स, बट मिडफील्ड सेक्शन पर जाने से पहले हम आपको बता दें कि VUSport पर लॉन्च हो चुका है Premier League का हाफ सीज़न पास, जहां पर आपको बचे हुए Premier League मैचेस के जितने भी मैचेस बचे हैं Premier League में 150 प्लस मैचेस बचे हैं, उनकी पूरी की पूरी VUSport की ए आई जनरेटेड टीम्स मिलेगी at a very discounted price of rupees three hundred and forty nine rupees only. So go and check out the VUSport app now. आपने देखा होगा कि Premier League के अभी तक जितने मैचेस हुए उसमें VUSport की टीम ने कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। VUSport की ए आई जनरेटेड टीम्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है इन सभी मैचेस में अभी तक जितने भी हुए हैं Premier League के, एंड ओवर सिक्सटी परसेंट इनका प्रॉफिटेबल या स्वीप रेट है। सो आप देख सकते हैं कि अगर आपने कंसिस्टेंट बेसिस पर Premier League खेला होगा VUSport की ए आई जनरेटेड टीम से तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। सो फ्रेंड्स जाइए और इसको चेकआउट करिए, इस पास का फ़ायदा उठाइए। लिंक फ्रेंड्स हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब फ्रेंड्स हम लोग अपने मिडफील्ड सेक्शन की तरफ चले तो हमने जेम्स वार्ड प्राउस और टोमास सूचक दो मिडफील्डर लिए हैं वेस्ट हैम यूनाइटेड से। Now James Ward Prowse left wing पे खेलेंगे in the absence of Lucas Paqueta. Now ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, चांस क्रिएशन नंबर्स बहुत बना के देंगे because हमें पता है कि ये सभी तरह की सेट पीस लेते हैं, फ्री किक से हमें पता है कितने ज़्यादा डेंजर प्लेयर हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स ये आपको डायरेक्ट गोल थ्रेट के चांसेस भी देंगे because पहले ये एक डीप लाइन प्ले मेकर का रोल खेलते थे अलॉन्ग साइड एडसन अल्वारेज।
But since Lucas Paqueta is not there, Benrahma is also banned, so हमें एक्सपेक्टेड है कि वहाँ पे जेम्स वार्ड प्राउस खेलेंगे जो कि more direct goal threat and a better assist potential दे सकते हैं। तो जेम्स वार्ड प्राउस के बिना अपनी टीम मत बनाइएगा। And same goes for Thomas Soucek जो कि काफ़ी टाइम सब नंबर टेन पोजीशन में खेल रहे हैं वेस्ट हैम में, काफ़ी इंप्रेस कर रहे हैं, असिस्ट अच्छा दे रहे हैं, चांस क्रिएट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डायरेक्ट गोल थ्रेट तो नहीं दे रहे, बट स्टिल ये एक बॉक्स टू बॉक्स मिडफील्डर या बॉक्स टू बॉक्स नंबर टेन की तरह ऑपरेट करके गोल भी स्कोर कर सकते हैं। So Soucek becomes an important pick. Bournemouth की बात करें फ्रेंड्स तो हमने टावर्नियर और क्रिस्टी को लिया है। नाउ मार्कस टावर्नियर का recent form is very good, goal scoring form काफ़ी अच्छा है, असिस्ट पोटेंशियल बहुत अच्छा लगता है, दैट्स हमने उनको लिया है। And Ryan Christie friends, now ये एक थोड़े से कंट्रोवर्शियल चॉइस है, इस पोजीशन पर आप टिंकर कर सकते हैं। अगर आपको वेस्ट हैम का एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर चाहिए तो आप समवन लाइक एडसन अल्वारेस को ले सकते हैं। अगर आपको बोर्नमथ का कोई एक और डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर चाहिए जो प्रॉपर सिर्फ defensive points they, not by bangers वगैरह भी ना स्कोर करे, तो आप एलेक्स स्कॉट को कंसिडर कर सकते हैं। लुइस सिनिस्तेरा भी एक ऑप्शन है जो कि एक मोर एक्सप्लोजिव ऑप्शन है, जिनके बारे में हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। ये सारे दो तीन ऑप्शन है जिनको आप कंसिडर कर सकते हैं, बट स्टिल हमें लगता है कि इस मैच में रायन क्रिस्टी का डिफेंसिव वर्क रेट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, specially against a team like West Ham. That's why हमने उनको अपनी टीम में लिया है। फॉरवर्ड सेक्शन पर जाने से पहले फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि ऐसे ही आपको और भी इंसाइट जानने, शॉर्ट मैप्स, हीट मैप्स या क्रिकेट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जाननी है, फिर चाहे वो बांग्लादेश Premier League की हो या I L T twenty की हो, आपको सभी इन्फॉर्मेशन मिलेगी VUSport के टेलीग्राम चैनल पे। सो इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, इसको ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। लिंक फ्रेंड्स हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब फ्रेंड्स हम लोग अपने फॉरवर्ड सेक्शन की बात करें सो हमने Bournemouth से लिया है डोमिनिक सोलांके को। नाउ ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा चल रहा है। इराओला के अंडर वैसे भी हम देखते हैं कि स्ट्राइकर्स का फॉर्म बहुत अच्छा हो जाता है, फिर चाहे वो लास्ट सीजन रायो वायकानो के लिए इसी पालाजोन हो या इस सीजन डोमिनिक सोलांके हो। Solanke friends over ten plus goal contribution इस सीजन दे चुके हैं and he is in proper contention for England के यूरोस के स्क्वाड के लिए। सो सोलांके अपना फॉर्म अप, अपनाना ज़रूर चाहेंगे, ज़रूर अच्छा फॉर्म को कंटिन्यू रखना चाहेंगे और ये आराम से सीवीसी के भी ऑप्शन बन सकते हैं इस मैच में, स्पेशली इस वेस्ट हैम के बैकलाइन पे जिनको हम बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते। उसके साथ ही फ्रेंड्स हमने वेस्ट हैम यूनाइटेड से जैरेड बोवन और मोहम्मद कुडूस को लिया है। नौ दोनों ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। जैरेड बोवन फ्रेंड्स एक प्लेयर है जो कि डायरेक्ट गोल थ्रेट ऑपरेट करते हैं और डायरेक्ट गोल थ्रेट देंगे, बहुत ही अच्छे फिनिशर है, शॉट एक्यूरेसी इनकी बहुत अच्छी है, चांस बहुत अच्छे क्रिएट करते हैं। So Jarrod Bowen becomes an important option. And Mohammed Kudus friends आपको एक डायरेक्ट असिस्ट थ्रेट देंगे, ये बहुत ही अच्छे शॉट्स भी लेते हैं। असल में फ्रेंड्स अगर आप इनके एक्स और एक्स नंबर देखेंगे तो बहुत ही कम मिलेंगे, तो आपको ऐसा लग सकता है कि ये प्लेयर अच्छा नहीं कर रहा है, बट इन्होंने मैसिवली ओवर परफॉर्म किया है। तो इस मैच में भी वो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, specially against a team such as Bournemouth जो कि बहुत ही हाई ऑपरेट करती है, तो पीछे के जो स्पेसेस होंगे वो कुडूस अपनी पेस से एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। घाना के लिए भी इन्होंने दो गोल स्कोर किए थे एक मैच में अफकॉन में। सो कुडूस और बोवन बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन बन जाएंगे।
अगर लूकस पाकेटा फिट हो जाते हैं एंड वो ये मैच स्टार्ट करते हैं तब आप उन्हें भी ज़रूर कंसिडर करिएगा, बिकॉज लूकस पाकेटा के बिना आप अपनी टीम मत बनाइएगा, क्योंकि वो इस टीम के मेन क्रिएटिव आउटलेट है, उन्हीं के असिस्ट होते हैं जिस पे ज़्यादातर जैरेड बोवन या मोहम्मद कुदूस स्कोर करते हैं। सो आप देख सकते हैं इनका कितना ही अच्छा और कितना फंक्शनल फ्रंट थ्री है एंड एक भी प्लेयर अगर इससे मिसिंग होता है सो उससे वेस्ट हैम सफ़र करती है, जैसा कि हमने देखा था अगेंस्ट ब्रिस्टल सिटी। आइए फ्रेंड्स हम लोग हम लोग चलते हैं देखने अपने कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं अपने कुछ टॉप कैप्टनसी पिक्स। तो डेफिनेटली जैरेड बोवन होंगे, उसमें मोर डायरेक्ट गोल थ्रेट ये रखते हैं, वेस्ट हैम के मेन नंबर नाइन है। और दूसरे पिक होंगे हमारे डोमिनिक सोलांकी। नाउ फ्रेंड्स ये बोर्नमथ के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बोर्नमथ के नंबर नाइन है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है एंड वेस्ट हैम जिनको गोल्स कंसीड करने की आदत है उनको डोमिनिक सोलांकी ज़रूर हर्ट कर सकते हैं अपनी पेस से। And same goes for Mohammed Kudus जो कि पीछे रहे फ्री स्पेसेस को, specially between the left full back Illia Zabarnyi and Adam Smith, इनके बीच की स्पेसेस को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लॉइट कर सकते हैं कुडूस। ये आउटसाइड द बॉक्स काफ़ी अच्छे शॉट्स ले सकते हैं, इनके एक्स जी एक्स नंबर ये डिफाइन नहीं करते कि इन्होंने कितने अच्छे परफॉर्मेंसेस अब तक दिए हैं इस सीजन। सो डेफिनेटली ये तीन आपके ईजी कैप्टनसी पिक्स होंगे। अगर हम डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक्स की बात करें तो हमने सूचक और वार्ड प्राउस को लिया है, वेस्ट हैम के दो मेन क्रिएटिव आउटलेट, आपको ओकेजनल गोल थ्रेट भी देंगे बट आपको चांस क्रिएशन नंबर्स बहुत अच्छे देंगे, दैट्स वाई ये दोनों हमारे अच्छे डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक है। और तीसरे होंगे फ्रेंड्स हमारे मार्कस टावर्नियर, जिनका असिस्ट नंबर्स बहुत अच्छे हैं अब तक इस सीजन बोर्नमथ के लिए एंड वो गोल्स में भी आ रहे हैं, ये विंग बैक पोजीशन में भी खेल लेते हैं, विंगर भी खेल लेते हैं, मिडफील्ड में भी खेल लेते हैं। सो आप देख सकते हैं काफ़ी वर्सेटाइल प्लेयर है एंड ये एक सॉर्ट ऑफ अल्वारो गार्सिया वाला रोल अपना रहे हैं जो कि वो किया करते थे रायो में under Andoni Iraola. So Tavernier becomes a very intriguing option for a differential captaincy. And अगर हम ग्रैंड लीग पिक्स की बात करें तो हमने लुइस सिनिस्ट्रा और एडसन अल्वारेस को लिया है। लुइस सिनिस्ट्रा फ्रेंड्स जहां अपनी पेस से विंग पे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं इस वेस्ट हैम यूनाइटेड की बैक लाइन को, ये बैंगर्स भी अच्छे स्कोर कर सकते हैं, कोलंबियन इंटरनेशनल है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है जब से लीड से आए हैं। सो ये एक आपके अच्छे ग्रैंड लीग के पिक बनेंगे। And same goes for Edson Alvarez. Edson Alvarez friends West Ham के लिए मिडफील्ड को कंट्रोल करेंगे, स्पेशली आज के मैच में उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी ज़्यादा होगी बिकॉज वेस्ट हैम को बॉल रखना नहीं पसंद है एंड मेन प्लेयर्स उनके इंजर्ड हैं। सो एडसन अल्वारेस का फॉर्म में रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड ये आराम से आपको पच्चीस से तीस पॉइंट का एक सेफ स्कोर दे सकते हैं। So he becomes our another grand league pick या ग्रैंड लीग ऑप्शन। तो फ्रेंड्स ये था हमारा fantasy preview for the Premier League match between West Ham United and Bournemouth. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा। हम आपसे मिलते हैं फ्रेंड्स फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the very best for this match. Thank you.